B.A 3rd year Home Science students and M A M S C Food and Nutrition students. हम लोग आजकल टॉपिक पढ़ रहे हैं एडवांटेजेस ऑफ ब्रेस्ट मिल्क। उसी सीक्वेंस में आज का जो टॉपिक है वो है breast milk advantages for the infants. Breast milk advantages for the infants. Infants के लिए ब्रेस्ट मिल्क के क्या-क्या फ़ायदे हैं। एग्ज़ाम में मदर और इन्फेंट दोनों के लिए अलग-अलग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए आपको दोनों के चैप दोनों को अलग-अलग चैप्टर्स में करके बताया जाएगा। इन्फेंट्स के लिए माँ के दूध के क्या फ़ायदे हैं? सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट जो फ़ायदा होता है, infants jaw is more fully developed and teeth are less crowded. जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनके जबड़े पूरी तरह से डेवलप हो जाते हैं और दांत बहुत ही एक दूसरे के ऊपर चढ़े हुए नहीं होते, मतलब टीथ आर लेस क्राउडेड, बहुत ज़्यादा कंजेस्टेड नहीं होते, एक के ऊपर एक दांत चढ़े नहीं होते, बल्कि बहुत खूबसूरत से मोती की तरह एक एक करके दांत होते हैं। दूसरा इम्पॉर्टेंट फ़ायदा, microbiologically it is sterilised and less danger of contamination and gastrointestinal problems. माँ का दूध माइक्रोबायोलॉजिकली यानी पूरी तरह से देखा जाए तो ये जीवाणु रहित होता है और इसमें किसी भी प्रकार का संक्रमण इसके द्वारा नहीं फैल सकता, जिसके वजह से जो छोटे बच्चे होते हैं उनको पेट संबंधी रोग, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल प्रॉब्लम यानी पेट संबंधी किसी भी प्रकार की बीमारियां होने की संभावनाएं ना के बराबर होती हैं। ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। और जब ऐसा होता है तो इसके और भी ज़्यादा अच्छे प्रभाव ये दिखते हैं कि जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं, mortality rate is lower in children who are breastfed. जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनमें मृत्यु दर बहुत कम होती है, मरने की चांसेस उनकी बहुत कम होती हैं। Reduce risk for otitis. Otitis मतलब होता है ईयर प्रॉब्लम्स, कान की समस्याएं। जो भी कान की समस्याएं होती हैं वो बच्चों में बहुत कम होती हैं।
And serve lower respiratory tract infection and asthma. इसके अलावा जो श्वास संबंधी रोग होते हैं, इन्फेक्शंस होते हैं, संक्रमण होते हैं और अस्थमा होता है, इसके भी होने की बहुत कम संभावनाएँ ऐसे बच्चों में होती हैं जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं। Low danger of incorrect formula and over feeding, ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है कि जब हम फार्मूला माँ बनाती है तो वो कभी इनकरेक्ट हो जाता है। फार्मूला का मतलब जैसे डब्बे का दूध बनाए या गाय और भैंस के दूध में पानी मिला के दे रही है तो कितना पानी लें, कितना दूध लें, ये फार्मूला जब वो तैयार करती है तो वो गड़बड़ हो जाता है। लेकिन माँ के दूध में किसी भी प्रकार का कोई फार्मूला तो तैयार करना नहीं है, ब्रश से जैसे मिल्क आ रहा है उसी तरह बच्चा पिएगा। तो मतलब low danger of incorrect formula और ओवर फीडिंग होने की भी संभावना नहीं है कि बच्चा बहुत ज़्यादा, माँ ने अगर बॉटल में भर के दूध बना लिया है तो माँ चाहेगी पूरी पूरी बोतल भर के वो दूध पी ले, फार्मूला फीडिंग में ये होता है। लेकिन माँ के ब्रेस्ट में ओवर फीडिंग भी होने की चांसेस बच्चे को बिल्कुल नहीं होती। Reduce chances of allergies reaction as human milk protein do not cause allergies. Human milk में जो प्रोटीन केसिन पाई जाती है माँ के दूध में, उसके कारण बच्चे को कभी भी किसी भी चीज़ से एलर्जी होने की संभावनाएँ दूध की तरफ से नहीं होती। ये प्रोटीन के कारण होता है जो कि माँ के दूध में केसिन प्रोटीन पाया जाता है। Lower rate of sudden infants deaths और कॉट डेथ्स। एक तो देखो जो इन्फेंट्स की अचानक से डेथ हो जाती है उसको हम सडन डेथ कहते हैं। तो जो बच्चे माँ का दूध और कॉट डेथ उससे कहते हैं जब बच्चा चारपाई पे लेटाया जाए और तुरंत मर जाए। हम्म, तो जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उन बच्चों में अचानक से होने वाली मृत्यु और बिस्तर पे लेटाते ही होने वाली जो मृत्यु है उसका रेट भी कम होता है। यानी माँ के दूध का फ़ायदा बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात, less renal solute load as there is less urea and sodium to excrete. माँ का दूध पीने वाले बच्चों की गुर्दों से जो यूरिन पास होता है उसमें भी यूरिया और सोडियम की मात्रा बहुत कम होती है। उस कम होने के कारण जो बच्चे के नाजुक से गुर्दे हैं उन पे बहुत कम या बुरा प्रभाव पड़ता है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो फ़ायदा है वो है less colic as fat and protein in human milk are more easily digested and less likely to create gastric and intestinal distress. Uh, less colic as fat and protein in human milk. माँ के दूध में जो फैट और प्रोटीन होता है वो उनकी आंतों में बहुत ही कम देर तक रुकता है और आसानी से सारा फैट और प्रोटीन पच जाता है, जिसके कारण उनके पेट में या इंटेस्टाइन में किसी भी प्रकार की वायु नहीं भरती है। डिस्ट्रेस होना मतलब पेट का फूलना, पेट नहीं फूलता है और बच्चे को अनकंफर्ट बिल्कुल फील नहीं होता है। यानी माँ के दूध में फैट और प्रोटीन की जो मात्रा पाई जाती है वो बच्चों की आंत में बहुत देर तक नहीं टिकी रहती। उसका प्रॉपर डाइजेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है और मेटाबॉलिज्म होता है, जिसके कारण बच्चे का पेट नहीं फूलता और आंतों में किसी भी प्रकार का भारीपन फील नहीं होता है। ये बच्चे के लिए बहुत बड़ा फ़ायदा है। Human milk is always fresh and at right temperature. माँ का दूध हमेशा फ्रेश होता है, जितनी बार बच्चा पिएगा उतनी बार उसे फ्रेश मिल्क मिलता है और बिल्कुल राइट टेम्परेचर पर मिलता है, जिस तापमान पे दूध बच्चे को प्राप्त होना चाहिए। ये बहुत बड़ा ये भी फ़ायदा है। Breast feeding can be continued during illness of infants like diarrhea and also can be given after vaccinating the infant. देखिए, ब्रेस्ट फीडिंग का एक बहुत बड़ा बच्चे के लिए फ़ायदा ये होता है कि अगर बच्चा बीमार है, बच्चे को डायरिया हुआ है या बुखार आ रहा है या उसको टीकाकरण किया गया है उसके बाद भी उसको बुखार आ रहा है, तो भी माँ बच्चे को लगातार अपना दूध पिलाती रहे। ऐसा करने से बच्चे की बीमारी जल्दी ठीक हो जाती है, बच्चे का डायरिया जल्दी कंट्रोल हो जाता है, बुखार जल्दी उतर जाता है। तो माँ को कभी भी अपना ब्रेस्ट फीडिंग छोड़ना नहीं चाहिए। कंटिन्यूअस उस स्टेज में जब बच्चा बीमार है तब भी माँ का दूध बच्चा पी सकता है, ये बच्चे के लिए फ़ायदा है। There is evidence to suggest that breastfed babies are less likely to develop obesity, hypertension, diabetes and heart diseases in later life. ये बहुत इम्पॉर्टेंट एक पॉइंट है कि जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनके लिए कई स्टडीज़ ऐसी आई हैं, उन स्टडीज़ ने ये एविडेंस, ये प्रूफ दिए हैं कि जिन बच्चों ने माँ का दूध पिया उनको लाइफ में आगे चलकर उनमें ना तो मोटापा हुआ, यानी ओबेसिटी भी नहीं हुई, हाइपरटेंशन नहीं होता, डायबिटीज़ होने की कोई संभावना नहीं होती और हृदय संबंधी रोग भी नहीं होते। यानी जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनमें आगे चलकर लाइफ में 40-45 साल की उम्र में यदि वो अपनी लाइफ का रूटीन, अपनी फूड हैबिट्स सब कुछ अच्छी तरह से रखते हैं, सम, सब नियमित संयमित जीव, जीवनचर्या में चलते हैं, तो ऐसे बच्चे जिन्होंने बचपन में ब्रेस्ट फीड किया है, माँ का दूध पिया है, उनमें ओबेसिटी, हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ और हार्ट डिजीज़ेस होने के चांसेस बहुत कम होती हैं। There is evidence to suggest that breastfed babies have better IQ scores later in life. और कई, कई स्टडीज़ ने ये भी प्रूफ दिए हैं कि जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनका आगे चलकर लाइफ में आईक्यू लेवल बहुत अच्छा होता है, यानी उनकी बुद्धि लब्धि, उनका जो, उनकी बुद्धि होती है वो बहुत तीव्र होती है, वो तेज़ दिमाग के होते हैं, ये स्टडीज़ ने प्रूफ किया है। It is one food that makes a complete milk. माँ का दूध ही एक सर्वोत्तम आहार और पूर्ण आहार माना जाता है बच्चे के लिए। Breast milk is always ready. Breast milk जो होता है वो हमेशा तैयार होता है, no need to any preparation and there are no left over. मतलब माँ के दूध में किसी भी प्रकार, ये हमेशा तैयार रहता है, माँ के दूध में किसी भी प्रकार की तैयारी करने की आवश्यकता बच्चे के लिए नहीं होती कि दूध को गर्म करना है, ठंडा करना है, चीनी मिलानी है, कुछ भी नहीं करना है। हम्म, और and there are no left over, और बिल्कुल माँ का दूध बर्बाद भी नहीं होता है, बचता भी नहीं है। जो बचता है वो माँ के ब्रेस्ट में ही रहता है। जब माँ दोबारा दूध पिलाना शुरू करती है तो फिर से वो मिल्क रिन्यू होकर आ जाता है। Breast milk is a renewal resource, इसीलिए इसे रिन्यूअल रिसोर्स कहा गया है कि जितनी बार बच्चा दूध पिएगा उतनी बार नया दूध माँ के ब्रेस्ट से बच्चे को प्राप्त होता रहेगा। It can not be adulterated, इसमें किसी भी प्रकार की मिलावट नहीं हो सकती है।
It can not be diluted. इस मिल्क में कभी भी पानी नहीं मिलाया जा सकता, नॉर कंसनट्रेटेड, और न ही कोई चीज़ मिला के इसको गाढ़ा किया जा सकता है, यानी किसी भी प्रकार का डाइल्यूशन इसमें पॉसिबल नहीं है। इसलिए it is organic food for babies. इसीलिए ये ऑर्गेनिक फूड बच्चों के लिए माना जाता है, क्योंकि इसके अंदर किसी भी प्रकार की कोई मिलावट संभव नहीं है। जैसा दूध माँ के ब्रेस्ट से उत्पन्न होता है, उसी तरह उसी हालत में बच्चे को फ्रेश ब्रेस्ट मिल्क प्राप्त होता है और वो सारी प्रॉब्लम से बच्चा बच सकता है जो मैंने अभी आपको बताई हैं। मुझे उम्मीद है बच्चों कि आप सब स्टूडेंट्स को अच्छी तरह ये लेक्चर समझ में आया होगा। बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि advantages of breast milk for infants, infants के लिए इसकी क्या एडवांटेज है। और नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगी मदर्स के बारे में कि मदर के लिए माँ का दूध स्वयं से कैसे फ़ायदेमंद होता है। Thank you.